हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं जय Tiwari EXAMTK में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि 29 तारीख से वर्ग एक के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं SAMVIDA के। तो SAMVIDA वर्ग एक और वर्ग दो के लिए मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर लेके आया हूं, जिसमें ज़्यादातर स्टूडेंट की गलती होती है। आपको मालूम है कि हिंदी का विकास एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते रहते हैं और एक क्वेश्चन आप लोगों को मालूम है कि थोड़ी सी भी आप गलती करते हो तो क्वेश्चन गलत हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इससे। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपसे चाहे बोली, बिभाषा, उपभाषा, अपभ्रंश क्या होते हैं, कितने होते हैं हिंदी के, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे यदि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखते हो। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ। जो हिंदी है एक हिंदी भाषा ना होकर भाषाओं का समूह है। इसमें जो हिंदी है पांच उपभाषाओं से मिलकर बनी हुई एक भाषा है और सत्रह से अठारह बोलियां आती हैं। वैसे किसी किसी बुक में सत्रह बोलियां लिखा है, किसी में अठारह। आप कितनी मान के चलोगे कि अठारह बोलियों का समूह है हिंदी भाषा और जिसमें पांच उपभाषाएं आती हैं, ठीक है। और हिंदी का विकास वास्तविक रूप से किससे माना जाता है? अपभ्रंशों से। वैसे तो आपको मालूम है कि सबसे पहली भाषा संस्कृत थी। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, प्राचीन हिंदी, मध्यकालीन हिंदी, आधुनिक हिंदी, इस प्रकार हिंदी का विकास हुआ है। लेकिन मैं आपको बताता हूं जो हिंदी का वास्तविक विकास माना जाता है वह है माना जाता है अपभ्रंश से। तो मैं आप आज आपको कितने डाउट क्लियर करूंगा कि अपभ्रंश कितने हैं, किन अपभ्रंश से हिंदी की कौन-कौन सी उपभाषाएं निकली हैं और किस उपभाषाओं से हिंदी की कौन-कौन सी बोलियां निकली हैं। तो देखिए एक एक करके देखते जाइए, मैं यहाँ पर आपके सामने लिखूंगा जिससे आपको याद भी हो जाएगी। देखिए यहाँ पर ये जो अपभ्रंश है हिंदी के, हिंदी के भाषा विज्ञान के अनुसार, हिंदी के सात भाषा विज्ञान के अनुसार जो अपभ्रंशों की संख्या मानी गई है वो कितनी मानी गई? सात मानी गई है। अपभ्रंश कितने होते हैं? सात होते हैं। कौन कौन से? शौरसैनी, पैशाची, महाराष्ट्री, मागधी, अर्धमागधी, ब्राचड़, खस, ये अपभ्रंश है। लेकिन सात में से चार अपभ्रंश ऐसे हैं जिनदी, जिनसे हिंदी की अपभ्रंश की संख्या कितनी है? सात। और हिंदी की जो उपभाषाएं हैं वो कितनी है? पांच उपभाषाएं। तो इन सात अपभ्रंश में से जो हमारे काम के अपभ्रंश हैं वो कितने हैं? वो चार अपभ्रंश हैं। चार अपभ्रंश से हिंदी की पांच उपभाषाएं निकली हैं। और हिंदी की पांच उपभाषाओं से कितनी बोलियां निकली हैं? अठारह बोलियां निकली हैं, अठारह बोलियां। अब आपको पता होना चाहिए कि बोली, बिभाषा और भाषा, इनमें अंतर आपके सिलेबस में दिया है, बाकायदा लिखा हुआ है कि बोली, बिभाषा और भाषा में डिफरेंस क्या है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर टोटल अपभ्रंश की संख्या कितनी है? सात है। कौन कौन सी? शौरसैनी, पैशाची, महाराष्ट्री, मागधी, अर्धमागधी, ब्राचड़, खस।
ठीक है दोस्तों, इसके बाद मैं बताता हूं कि जो आपके सात अपभ्रंश हैं इनमें से केवल चार अपभ्रंश ऐसे हैं जिन जिनसे हिंदी की पांचों की पांचों उपभाषाएं निकली हैं। वो कौन से चार हैं? स्टार्टिंग के चार, एक शौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी और खस। शौरसेनी से हिंदी की दो महत्वपूर्ण उपभाषाएं निकली हुई हैं, एक आपकी पश्चिमी हिंदी, एक आपकी राजस्थानी। तो यहां से शौरसेनी से कितनी उपभाषा निकली है? दो। इसके बाद आपको मालूम है जो मागधी है, मागधी से कौन सी उपभाषा निकली है? बिहारी। अर्धमागधी से कौन सी निकली है? पूर्वी हिंदी। और खस से कौन सी निकली है? पहाड़ी। इसके अलावा भी आपको मालूम होगा कि पैसाची से और महाराष्ट्री से और ब्राचर से, इनसे भी बहुत सारी उपभाषाएं निकली हैं। लेकिन हमारी जो हिंदी में है, हिंदी की उपभाषाएं केवल और केवल कितनी है? पांच हैं। कौन कौन सी हैं आपको मालूम होने चाहिए? पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी, पहाड़ी। पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी आपकी शौरसेनी अपभ्रंश से निकली हुई है। आपकी पहाड़ी किससे निकली हुई है? खस से निकली है। पूर्वी हिंदी किससे निकली है? अर्धमागधी से निकली है। और बिहारी किससे निकली है? मागधी से निकली है। आपको बिल्कुल मौखिक याद होना चाहिए, इसको आप जो एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। अब आगे चलिए, यहाँ पर आपको ये मालूम चल गया कि अपभ्रंश होते हैं सात, उनमें से चार अपभ्रंश से हिंदी की पांच भाषाएं निकली हुई हैं। इसके अलावा जो पांच भाषाएं हिंदी की, इनसे कितनी बोलियां निकली हैं? अठारह बोलियां निकली हैं। अब किस आपका किस उपभाषा से हिंदी की कितनी बोलियां निकली हैं, ये संख्या भी याद होनी चाहिए और कौन कौन सी निकली है ये भी याद होना चाहिए। तो आपसे मैं बताऊं कि सबसे ज़्यादा हिंदी की जो बोलियां निकली हैं वो निकली हैं शौरसेनी अपभ्रंश से दो भाषाएं निकली हैं, जिसमें से आपकी पश्चिमी हिंदी है, पश्चिमी हिंदी हिंदी की उपभाषा है, उससे पांच बोलियां निकली हैं। तो कैसे याद करोगे? देखो यहाँ पे पासर क्या है? पश्चिमी, और पासे ही पांच होती हैं, तो पांच बोलियां किससे निकली हैं हिंदी की? पश्चिमी हिंदी से। और राजस्थानी से कितनी निकली हैं? चार। इसके अलावा सबसे निकली हैं तीन तीन। तो आपको ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इतना करना है कि हिंदी की पांच उपभाषाएं होती हैं जिनमें सबसे ज़्यादा बोली निकली हैं पश्चिमी हिंदी से, फिर इसके बाद राजस्थानी से चार निकली हैं, फिर बिहारी से आपकी जो यहाँ पर बिहारी से भी तीन निकली हैं, पहाड़ी से भी तीन निकली हैं और पूर्वी हिंदी से भी तीन निकली हैं। तो पाँच चार तीन तीन तीन, आप इनको ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा? एटीन। अब कौन सी पांच हैं?
तो आपको कैसे याद करना है, देखो यहाँ पर जो कौवा कैसे करता है, काव काव, तो का से तीन हो जाएंगी कौरवी कन्नौजी, और बा से हो जाएंगी दो, कौरवी कन्नौजी बांगरू ब्रज बुंदेली। कैसे याद करोगे? पश्चिमी हिंदी से पांच बोलियां निकली हैं, कौन कौन सी हैं? कौरवी कन्नौजी बांगरू ब्रज बुंदेली, कौरवी कन्नौजी बांगरू ब्रज बुंदेली। इसके बाद राजस्थानी से राजस्थानी उपभाषा से हिंदी की कितनी बोलियां निकली हैं? तो चार निकली हैं, मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, ढूंढाड़ी। मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, ढूंढाड़ी। इसके बाद बिहारी से आपकी कितनी निकली हैं? तीन निकली हैं। कौन कौन सी? भोजपुरी, मगही, मैथिली। और पूर्वी हिंदी का तो आप सब लोगों को मालूम होगा, पूर्वी हिंदी से हिंदी की तीन बोलियां निकली हैं और पहाड़ी से भी हिंदी की तीन बोलियां निकली हैं। तो पूर्वी हिंदी से तीन कौन कौन सी है? ए बी सी याद करना है, ए बी सी। ए से अवधी, बी से बघेली और सी से छत्तीसगढ़ी। और सबसे लास्ट में बची हुई आपकी पहाड़ी। पहाड़ी से भी हिंदी की तीन बोलियां निकली हैं, कुमाऊनी, गढ़वाली और नेपाली। तो ये नीचे लिखेंगे तो आपको दिखेगा नहीं शायद, इसलिए बस ऐसे याद कर लो कि पहाड़ी से हिंदी की कितनी बोलियां निकली हैं, कुमाऊनी, गढ़वाली, नेपाली। अब आपके पास कितनी बोलियां हो गई? आपके पास टोटल है अठारह बोलियां। पश्चिमी हिंदी से कितनी निकली हैं? पांच। कौन कौन सी? कौवा करता है काव काव, का से हो जाएंगी दो, कौरवी कन्नौजी, बांगरू ब्रज बुंदेली। राजस्थानी से कितनी निकली है? चार, मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, ढूंढाड़ी। इनको क्रम से याद करना है, मारवाड़ी, मालवी, मेवाती, ढूंढाड़ी। ऐसे भी याद कर सकते हो आप कि मारवाड़ी यहाँ पर है, मालवी, मेवाती, ढूंढाड़ी, ठीक है। तो मारवाड़ी कहाँ पे होगी आपकी? पश्चिमी राजस्थानी बोलते हैं। मारवाड़ी के बाद मालवी दक्षिणी राजस्थानी, मेवाती उत्तरी राजस्थानी और ढूंढाड़ी पूर्वी राजस्थानी, ऐसा भी बोलते हैं इनको, है ना। इसके बाद बिहारी में आपको माघी, मगही, मैथिली, भोजपुरी हो जाएगा। पहाड़ी से कुमाऊनी, गढ़वाली, नेपाली हो जाएगा। ये सब आपके ए बी सी किस में आती है? अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी किसकी है? पूर्वी हिंदी की। तो आपकी अठारह बोलियां हो जाएंगी। अब क्वेश्चन ये आता है कि बोलियों की संख्या हिंदी की बोलियां अठारह हैं, लेकिन बोली, बिभाषा और भाषा इनमें अंतर क्या होता है? What is the difference between boli, bibhasha and Bhasha? तो आपको मालूम होना चाहिए कि जब भी कोई भाषा जो होती है छोटे से क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहा जाता है।
छोटे से क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को बोली कहा जाता है। जब किसी बोली का क्षेत्र विस्तार हो जाता है और जब किसी बोली में साहित्यिक रचना होने लगती है तो उस बोली को क्या कहा जाता है? बिभाषा कहा जाता है। लेकिन जब कोई बोली का और क्षेत्र विस्तार हो जाता है और उसमें साहित्यिक रचना के साथ साथ राजनीतिक और इसके बाद सांस्कृतिक कार्यक्रम होने लगते हैं और उसकी ख्याति प्राप्त कर लेती है तो उसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं? उसको भाषा बोलते हैं। तो जैसे कि मैं आपसे बोलूं, जितने भी विधायक हैं, विधायकों में से कुछ विधायक फेमस हो जाते हैं और वो मंत्री पद ग्रहण कर लेते हैं, तो विधायक तो रहते हैं वो, लेकिन उनको क्या बोलते हैं? मंत्री। लेकिन जितने मंत्री होते हैं उनमें से एक मंत्री को क्या बनाया जाता है? मुख्यमंत्री बनाया जाता है, है ना। तो जो मुख्यमंत्री है वो भी विधायक तो है, है ना, लेकिन उसने ख्याति प्राप्त की। ऐसे यहाँ पर हैं जो अठारह बोलियां हैं आपकी, अठारह बोलियों में से ही आपकी पांच क्या निकलेंगी? बिभाषा है। और पांच ही बिभाषा में से एक क्या है आपकी? भाषा है। तो जो भाषा है उसको भी बोली कहते हैं, है ना। जो बिभाषा है वो भी क्या है? बोली भी है, लेकिन उनने ख्याति प्राप्त कर ली तो क्या बन गई वो? बिभाषा है। जैसे विधायक तो हर कोई होता है, लेकिन उन्हीं विधायक में से एक को क्या बना देते हैं हम? कुछ लोगों को मंत्री बना दिया जाता है मंत्री परिषद की बैठक में, और कुछ जो मंत्री बनते हैं उनमें से किसी कोई एक क्या बनता है? मुख्यमंत्री बनता है। तो उसी प्रकार जो मुख्यमंत्री को मान सकते हो आप भाषा, ठीक है, जो आपके मंत्री हैं उनको मान सकते हो बिभाषा, और जो आपके विधायक हैं नॉर्मल उनको क्या बोलेंगे? बोली बोलेंगे। तो अठारह बोलियां हैं। अब अठारह बोलियों में से ऐसी बोली जिनमें साहित्यिक रचना होने लगी और जिनका क्षेत्र विस्तार हो गया, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनको जानने लगे, उनको बोलने लगे बिभाषा। तो कौन कौन सी आप वैसे ही बता सकते हो। ब्रज भाषा, जो ब्रज भाषा लिखते भाषा है, लेकिन वो वो आपकी भाषा ना हो गई, क्या है? बिभाषा है। एक ब्रज भाषा हो गई, एक आपकी अवधी है, एक आपकी कौरवी है जिसे खड़ी बोली बोलते हैं, ठीक है, और एक भोजपुरी है और मागधी है। तो ये पांच हैं आपकी। कौन कौन से देखिए यहाँ पर, एक को बोलेंगे कौरवी, कौरवी का दूसरा नाम होता है खड़ी बोली। तो पहली कौन सी भाषा में आपकी बिभाषा में? कौरवी। ध्यान रखना, कौरवी को दूसरा नाम क्या है? खड़ी बोली बोला जाता है। तो पहली आपकी भाषा है कौरवी, इसके अलावा दूसरी कौन सी हो जाएगी? ब्रज, इसके बाद होगी अवधी, नेक्स्ट है भोजपुरी, मैथिली। ये आपकी क्या है? पांच आपकी विभाषाएं हैं। इनमें साहित्यिक रचना ज्यादा होने लगी तो इनका क्षेत्र विस्तार हो गया, तो इनको क्या बोलने लगे? विभाषाएं बोलने लगे। तो पांच आपकी क्या है? ये बोली भी हैं, लेकिन बोली के साथ साथ ये विभाषाओं का पद ग्रहण कर लिया इन्होंने, ठीक है, तो इनको बिभाषा भी कहेंगे। लेकिन अब जो मंत्री हैं उनमें से किसी ना किसी को प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री बनाते हैं। आपका केंद्र में जो मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के, उनमें प्रधानमंत्री बनता है। राज्य में जो मंत्री है उनमें क्या बनता है? मुख्यमंत्री बनता है। इसी प्रकार जो विभाषाएं में जिनने ख्याति प्राप्त कर ली, इन्हीं मंत्रियों में से कोई ना कोई क्या बनेगा आपका? कोई ना कोई भाषा बनेगा। बोली रह गई वो तो कभी बन नहीं सकती। तो इनमें से किसको बनाते हैं? जो कौरवी होती है, जिसको खड़ी बोली बोलते हैं, इसको भाषा भी कहते हैं। तो कौरवी जो है जो अपना जिस भाषा में न्यूज़पेपर आता है, जिसे खड़ी बोली बोला जाता है, है ना, तो इसने हर तरफ से ख्याति प्राप्त कर ली। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा क्षेत्र विस्तार इसका है, साहित्यिक, सांस्कृतिक, हर तरफ से इसकी ख्याति है, हर कोई इसे जानता है। तो सबसे जो भाषा का पदग्रहण किया वो किसने किया? खड़ी बोली हिंदी ने किया, जिसको कौरवी के नाम से जाना जाता है। दिल्ली और मेरठ की तरफ इसी को बोला जाता है। तो इसके क्षेत्र भी हैं, किस किस, किस बोली को कहाँ बोला जाता है, उसका क्षेत्र कहाँ है, इस प्रकार आपको पढ़ना है। जो आपकी कौरवी क्या रहेगी, कौरवी आपकी भाषा बन जाएगी। तो आपकी विभाषाएं कितनी हैं? पांच हैं। आपकी भाषा खड़ी बोली को बोला जाता है, भाषा जो है जिसको बोलते हैं कौरवी के नाम से भी जाना जाता है। बोलियां कितनी है? अठारह बोलियां हैं। अपभ्रंश कितने हैं? सात अपभ्रंश हैं। और हिंदी की उपभाषाएं कितनी हैं? पांच उपभाषाएं हैं। ठीक है, तो आपको बिल्कुल अच्छे से याद करना है इसको, इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है, आपको जरूरी क्वेश्चन मिलेगा, वहां पे कंफ्यूज हो सकते हो आप। इसमें और भी टॉपिक हैं, इसका मैंने बोल जो इंपॉर्टेंट है वो बताया अभी, तो ज़्यादा वीडियो बनाएंगे, बहुत सारी चीज़ें बताएंगे तो वीडियो लेंदी हो जाएगा, आपको भी बोरिंग लगेगा पढ़ने में, है ना। तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। इसके बाद मैं हिंदी का विकास कैसे हुआ वो भी मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा, और जो इसके क्षेत्र कहाँ पर हैं इसको आप पढ़ लेना कि किस बोली को किस क्षेत्र में बोला जाता है। ठीक है, इनके और भी नाम आ जाते हैं, जैसे खड़ी बोली कौरवी को क्या बोलते हैं, खड़ी बोली के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा आपकी जो बांगरू है, बांगरू, बांगरू को जो बोलते हैं हरियाणवी, जो बांगरू बोली है उसको क्या बोलते हैं, हरियाणवी या जाटू के नाम से भी जाना जाता है। जाट लोगों की बोली थी ये बांगरू, और हरियाणा में बोली जाती है, तो इसको क्या बोलते हैं, हरियाणवी या जाटू। और इसके अलावा आपको जो आपकी ढूंढाड़ी है इसको जयपुरी के नाम से जाना जाता है। ढूंढाड़ी को क्या बोलते हैं, जयपुरी। इसको पूर्वी राजस्थानी भी बोलते हैं, जयपुरी भी बोलते हैं और ढूंढाड़ी भी बोलते हैं। किसको, ढूंढाड़ी को। आपकी मारवाड़ी है इसको क्या बोलेंगे, पश्चिमी राजस्थानी। मालवी को क्या बोलते हैं, दक्षिणी राजस्थानी। मेवाती को बोलते हैं उत्तरी राजस्थानी, और ढूंढाड़ी को बोलते हैं आपकी पूर्वी या जयपुरी। इसके अलावा आपको भोजपुरी तो नॉर्मल है, मगही, मैथिली, अवधी। हाँ, जो अवधी है आपकी जो बोली है, ये बिभाषा का पद लिया है जिसने साहित्यिक रचना होने लगी, बिभाषा बन गई। तो जो अवधी है आपको इसको बोलते हैं कौशली या बेसबाड़ी, कौशली या बेसबाड़ी अवधी को बोला जाता है। और ये सब नॉर्मल इनके खुद के ही नाम है बस, जिनके दो दो तीन तीन नाम होते हैं उनको पढ़ना आपको। ठीक है, thank you for watching video. यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। आगे हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आते जाएंगे और कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा याद करवाने की कोशिश करेंगे। Thank you so much, thank you.